जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्या, नाव और नदी। आज मैं अनीस का जो खिलौना लाया हूँ, नाव लाया हूँ। बहुत लोगों को कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आता है कि नाव और नदी का कॉन्सेप्ट कैसे बनता है। तो पहले हम लोग नाव और नदी के बारे में जो कॉन्सेप्ट है उसको सीख लेंगे। प्रैक्टिकली जब सीख लेंगे ना तो आपको क्वेश्चन बहुत ही आसान लगने लगेगा। और मुझे क्वेश्चन जो है इसी वजह से आसान लगते हैं क्योंकि मैं उनको प्रैक्टिकली समझता हूँ। प्रैक्टिकली जब समझता हूँ तो बहुत आसान लगते हैं, लगता है कि रियल जीवन की घटना है, सत्य घटना पे आधारित है। जैसे आप देखते होंगे कोई धारावाहिक सत्य घटना पे आधारित तो बहुत इंटरेस्टिंग लगता होगा, उसी तरह एक क्लास भी आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। अनिस भी यहाँ पे बैठा हुआ है और क्लास को देख रहा है, भले ही उसको समझ में ना आए, मैं रियल बता दूं, भले ही उसको नहीं समझ में आ रहा है, उसको नहीं मतलब है, लेकिन वो दूसरे रूम में था, जैसे ही उसे पता चला कि मैं, अ, मतलब वीडियो बनाने जा रहा हूँ, वो आ गया और अब देखेगा। ठीक है, तो आपको, लेकिन आपको समझ में आएगा, वो तो भाई छह साल का है, उसको कहाँ से अभी इतना समझ में आएगा। ठीक है, तो देखो हम लोग कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जैसे एक नदी है, आप देख रहे हैं, इधर से यहाँ को प्रवाहित हो रही है। कहाँ से प्रवाहित हो रही है? इस दिशा से यहाँ को प्रवाहित हो रही है आपका, ठीक है, यहाँ पे प्रवाहित हो रही है। अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे मान लीजिए एक नाव है, यह हमारी नाव है, ये तो ये नाव जब इसके विपरीत, पहले तो क्या-क्या होता है वो चीज जान लीजिए। एक तो होता है शांत जल, कोई हमारा रुका हुआ जल है। रुका हुआ जल किसका होता है? तालाब का। किसका? तालाब का। आप जल देखते होंगे एकदम रुका हुआ रहता है, क्यों? चारों ओर से उसकी बाउंड्री लाइन होती है, पानी कहीं जा नहीं पाता है, तो तालाब का जल आप देखिएगा रुका हुआ होता है। तो वहां पे क्या हो गया, मान लीजिए हमारा शांत जल में क्या है, नाव की गति। क्या? शांत जल में नाव की गति, तैराक की गति, स्टीमर की गति, किसी व्यक्ति की शांत जल में गति, ये सब हो गए। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या होता है, धारा की गति, यानी ये जो हमारा करंट है, क्या है, इसे क्या बोलेंगे, करंट, यानी धारा जो है, इसका स्पीड क्या है। जैसे आप देख रहे हैं ये हिमालय से या कहीं से ये पानी जो आ रहा है, इसका कुछ स्पीड होगा, तभी तो यह जो है कहाँ तक आ जाती है, आपका कहाँ तक आ जाती है, पश्चिम बंगाल तक आ जाती है। कहाँ तक? पश्चिम बंगाल तक गंगा, ठीक है।
तो अब देखिए, अब मान लीजिए कोई नाविक है, क्या है, कोई नाविक है, उत्तराखंड से कहाँ जाना चाहता है, बंगाल जाना चाहता है, तो कुछ मत करे, जाके उत्तराखंड में अपनी नाव लेके चले जाए। अब ये धारा के साथ आते आते कहाँ आ जाएगा, वेस्ट बंगाल आ जाएगा। लेकिन अगर यही वेस्ट बंगाल से उत्तराखंड जाना हो तब अपना, अब उसको क्या करना पड़ेगा, नाव में लगाना पड़ेगा इंजन। क्या लगाना पड़ेगा, नाव में लगाना पड़ेगा इंजन, नहीं तो उसकी नाव जैसे ही ले जाने की कोशिश करेगा धारा बहा ले जाएगा। ठीक है, तो देखो होता क्या है, यहाँ पे दो चीज आप जान लिए, इन्हीं दो चीजों से और चीजें पैदा होती हैं। क्या दो चीजों से क्या पैदा होती हैं? जब आपकी नाव धारा के साथ चलेगी उसको क्या बोलते हैं, डाउन स्ट्रीम या अनुप्रवाह। लिख लीजिएगा, अभी मैं लिखवा दूंगा। जब आपकी नाव धारा के साथ चलती है उसको बोला जाता है डाउन स्ट्रीम या अनुप्रवाह, और जब आपकी नाव धारा के विपरीत जाती है तब आपका क्या बोला जाता है, अप स्ट्रीम या ऊर्ध्व प्रवाह। अब हम लोग आ जाते हैं फार्मूले पे, इसको हटा देते हैं। अब आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। अब इसको हटा देते हैं, बस हमारे पास नाव रहेगी। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगा वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा। हमारा प्रयास के लिए हम प्रयास कर रहे हैं कि हर एक बच्चे को अच्छे से समझ में आए, चाहे वो पढ़ने में स्मार्ट हो ना हो, लेकिन समझ में आए। चलो, तो Telegram Group जरूर Join करके रखिएगा। उससे पहले हम लोग यहाँ पे कुछ बात, मतलब इसके बारे में जानकारी कर लेते हैं, ठीक है, इसके बारे में कुछ पढ़ लिख लेते हैं, फार्मूला देख लेते हैं। जैसे आपका क्या है, मैंने क्या बताया था, एक तो हो गया शांत जल में नाव की चाल। क्या, शांत जल में नाव की चाल लिख लीजिए, यहां से फार्मूला बनेगा, शांत जल में क्या, नाव की चाल ए। अब धारा की चाल मान लीजिए नदी बह रहा था ना, आपने देखा, तो धारा की चाल हम क्या मान लेते हैं, बी। अब हमें क्या निकालना है, अनुप्रवाह में चाल।
अनुप्रवाह में चाल, अब अगर हमें शांत जल में नाव की चाल पता हो, धारा की चाल पता हो तो अनुप्रवाह निकाल सकते हैं, यानी कि डाउन STREAM, डाउन STREAM मैं लिख रहा हूं डीएस। अनुप्रवाह में ए मान लेते हैं एक्स, लेकिन इसका, इस एक्स का वैल्यू किसके बराबर होता है, ए प्लस बी के बराबर होता है। क्या, ए प्लस बी के बराबर होता है। अब ऊर्ध्व प्रवाह में क्या, ऊर्ध्व प्रवाह में यानी अप STREAM में ऊर्ध्व प्रवाह, ऊर्ध्व प्रवाह में क्या होगा भाई, इसको मान लो वाई। अब यहाँ पे आपको घटाना नहीं है, वैसे घटाना ही है, ठीक है, अधिक में से कम को घटाना है। मान लो अगर नाविक की स्पीड तेज है, बाय the way धारा की स्पीड बहुत ज्यादा है, आप देखते होंगे धारा बहा ले जाती होगी, तो क्यों बहा ले जाती है? जब नाविक का स्पीड, क्या नाविक का स्पीड धारा की स्पीड से कम होगा तो वह क्या करेगी, बहा ले जाएगी। क्या करेगी, बहा ले जाएगी। तो लेकिन क्वेश्चन में ऐसा कभी हुआ नहीं है आज तक, तो इस वजह से हम लोग इसको माइनस लिखेंगे। क्या, माइनस लिखेंगे। आज तक कभी मैंने क्वेश्चन में देखा नहीं है कि धारा में इतनी ताकत रही हो मैथ के प्रश्न में कि नाविक को बहा ले जाए, <laughs> तो ऐसा हुआ नहीं है। अच्छा, अगर मान लो आपको, ठीक है, नाव की चाल और धारा की चाल पता थी तो आपने अनुप्रवाह और ऊर्ध्व प्रवाह निकाल दिया, लेकिन अगर आपको नाविक की शांत जल में नाव की चाल निकालना हो तो आप क्या कर सकते हो, अनुप्रवाह और ऊर्ध्व प्रवाह को जोड़ के, क्या, अनुप्रवाह और ऊर्ध्व प्रवाह यानी डाउन STREAM और अप STREAM को जोड़ के दो के भाग दे दीजिए, आपकी नाव की चाल आ जाएगी। और यहीं पे अगर आपको धारा की चाल निकालनी है तो अनु में से ऊर्ध्व घटा दीजिए और दो का भाग दे दीजिए। क्या करिए, अनुप्रवाह यानी जो धारा के साथ नाव की चाल थी, धारा के विपरीत जो नाव की चाल है उसमें क्या करिए, दो से भाग दे दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये फार्मूला का स्क्रीनशॉट ले लो आप, काम आएगा मेरे भाई। चलो, एक नाविक स्थिर जल में 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नाव चला सकता है, यानी ए का वैल्यू 8 है। यदि नदी का जल प्रवाह 3 किलोमीटर प्रति घंटा यानी बी का वैल्यू 3 है, तो जल प्रवाह के अनुकूल यानी हमें x का वैल्यू पूछ रहा है, तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, a plus B. A plus B का वैल्यू कितना हो जाएगा, 8 और 3 जोड़ देंगे, यानी नाविक की चाल जो शांत जल में है और जल प्रवाह की चाल जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, 11। क्या आ जाएगा, 11।
अगला क्वेश्चन, एक नाविक अपनी नाव से धारा के अनुकूल ढाई घंटे में 25 किलोमीटर चला जाता है। देखो यहाँ पे क्या दिया है, डाउन STREAM में स्पीड क्या है भाई मेरे, ढाई घंटे में 25 किलोमीटर, दूरी बटे समय बराबर क्या आ जाता है, चाल आ जाता है। क्या आ गया, 10 किलोमीटर प्रति घंटा। यदि धारा की गति 3 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो नाविक की सामान्य चाल ज्ञात कीजिए। तो फार्मूला क्या हम लगाते हैं, अनुप्रवाह में स्पीड बराबर क्या, अनुप्रवाह में स्पीड बराबर ए प्लस बी, यही तो लगाते हैं। यहाँ पे हमें अनुप्रवाह में स्पीड पता है, देखिए अनुकूल धारा के अनुकूल ढाई घंटा में x की जगह 10 रखिएगा, क्या x की जगह 10 रखिएगा, a का वैल्यू कितना है, हमें a का ही तो वैल्यू ज्ञात करना है। यहाँ पे धारा की गति दे रखा है, b का वैल्यू दे रखा है 3, a बराबर क्या आ जाएगा, 10 में से 3 घटाएंगे, हमारा a का वैल्यू आ जाएगा 7 किलोमीटर प्रति घंटा। एक नदी का जल 2 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से प्रवाहित हो रहा है। नदी का जल बी पता है आपको, तथा एक नाविक शांत जल में 4 किलोमीटर प्रति घंटा से नाव ले जा सकता है, ए भी पता चल गया। जल प्रवाह के साथ नाव ले जाने में वह 12 किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगा। क्या कह रहा है, जल प्रवाह के साथ यानी अनुकूल में डाउन STREAM, डाउन STREAM कितना हो जाएगा, ए और बी ऐड हो जाएंगे, 6 किलोमीटर प्रति घंटा डाउन स्पीड हो जाएगा। 6 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से 12 किलोमीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, बारह बटे छह हमारा क्या आ जाएगा, 2 घंटा। क्या, 2 घंटा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक नाव धारा के साथ 3 घंटे में 18 किलोमीटर जाती है। आपको डाउन STREAM पता हो जाएगा यहां से, 18 किलोमीटर कितने घंटे में, 3 घंटे में, डाउन STREAM आ जाएगा 6 किलोमीटर पर आवर। शांत जल में नाव 5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले, यानी x का वैल्यू 6 है, a का वैल्यू 5 है। आपसे पूछ क्या रहा है, b का वैल्यू बताओ मेरे भाई। चलो x बराबर क्या होता है, a प्लस बी होता है। x का वैल्यू क्या है 6, a का वैल्यू क्या है 5, b का वैल्यू निकालना है। b बराबर हमारा क्या आ जाएगा, 6 में से 5 घटाएंगे 1, आया कि नहीं आया देखो।
जल प्रवाह के प्रतिकूल पर आधारित प्रश्न। अभी तक आपने जो देखा अनुकूल में था, यानी कि तब हमारी नाव जल प्रवाह के साथ में जा रही थी। अब हमारी नाव विपरीत में जाएगी, तब तो हमारा नाव का जो इंजन लगा है या नाविक की जो क्षमता है तभी तो पता चलेगा जब विपरीत में ले जाना होगा। चलिए, धारा प्रवाह 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा है। कितना है? 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी बी का वैल्यू कितना है? 1.5 है। जबकि एक नाव स्थिर जल में 6.5 किलोमीटर, ए का वैल्यू क्या है? 6.5 किलोमीटर। धारा के विपरीत नाव की चाल ज्ञात कीजिए। तो धारा की विपरीत यानी कि आपका अप STREAM में निकालते हैं। अप STREAM का मतलब हमने क्या मान रखा था फार्मूला, वाई, वाई बराबर क्या था हमारा भाई? ए माइनस बी था। तो ए में से बी घटाएंगे, वाई बराबर क्या आ जाएगा हमारा? ए माइनस बी। छह दशमलव पाँच में से एक दशमलव पाँच घटाएंगे, हमारा वाई का वैल्यू क्या आ जाएगा मेरे भाई? पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। चलो अगला क्वेश्चन, एक नदी का जल 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा से बह रहा है। नदी का जल का स्पीड क्या है? 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि बी का वैल्यू क्या है? 2.5 किलोमीटर पर आवर। कोई तैराक स्थिर जल में 8.5 किलोमीटर प्रति घंटा तैर सकता है। ए का वैल्यू क्या है? 8.5। अब क्या कर रहा है, नदी के विपरीत वह 21 किलोमीटर कितने समय में तय कर लेगा। हमें क्या करना है, विपरीत में जाना है। तो y का अप STREAM यानी कि विपरीत में क्या करेंगे, 8.5 में से 2.5 घटाएंगे, क्या आ जाएगा? 6 किलोमीटर पर आवर। अच्छा, 6 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से आपको कितनी दूरी तय करनी है? 21 किलोमीटर, बस जाना जाना है। तो 21 बटे क्या करेंगे हम 6, हमारा कितना आ जाएगा मेरे भाई? 3.5 घंटा। अब अगर यहीं पे मान लीजिए कह देता कि जाना भी है और आना भी है, तब आंसर कितना हो जाता? देखो तब अप आपका y ये जाता, x कितना आ जाता, आठ दो दस है कि ग्यारह, x का वैल्यू ग्यारह, तब हमारा क्या होता इक्कीस बटे छह प्लस इक्कीस बटे ग्यारह, तब हमारा आंसर ये होता, यानी कि जाना भी है और आना भी है। तो आप ग्यारह की स्पीड से आप जाते मतलब डाउन STREAM में और अप STREAM में छह। चलिए।
एक स्टीमर धारा के विपरीत दिशा में तीन घंटे में बहत्तर किलोमीटर जाता है, स्पीड कितना हो जाएगा? बहत्तर बटे तीन बराबर चौबीस kilometre per hour. चौबीस किलोमीटर पर आवर ये अप स्ट्रीम में है, यानी y का वैल्यू है चौबीस। यदि धारा की रफ्तार तीन किलोमीटर प्रति घंटा हो, b का वैल्यू क्या है तीन, तो शांत जल में स्टीमर की चाल ज्ञात कीजिए, यानी आपको a का वैल्यू बताना है। तो y बराबर क्या होता है? A minus B, y का वैल्यू चौबीस, a का वैल्यू पता करना है और a minus तीन, माइनस तीन इधर आएगा तो चौबीस में ऐड हो जाएगा, a बराबर क्या आ जाएगा? ट्वेंटी सेवन, क्या आ जाएगा? Twenty seven. चलो, मोहन शांत जल में प्रति घंटा बारह किलोमीटर तैर लेता है, ढाई दस दो दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार वाली नदी के विपरीत वह दो दशमलव पाँच घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगा? देखो शांत जल में उसकी स्पीड क्या है? बारह किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, दो दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार विपरीत में जाना है, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए का स्पीड क्या है? बारह है, नदी का स्पीड यहाँ पे क्या है? बी का स्पीड क्या है? टू पॉइंट फाइव। हमें क्या कर रहा है? विपरीत में जाना है, तो y की वैल्यू निकालेंगे, बारह में से दो दशमलव पाँच घटाएंगे कितना आ जाएगा हमारा? नौ दशमलव पाँच आ जाएगा। अब कह रहा है ढाई घंटे में कितने जाओगे, तो दूरी बराबर चाल गुणे समय, चाल हमारा नौ दशमलव पाँच है, इसमें दो दशमलव पाँच का गुणा कर देंगे, नौ दशमलव पाँच का दो दशमलव पाँच में गुणा करेंगे, हमारा आंसर क्या आ जाएगा? तेईस दशमलव सात पाँच। अब कह रहा है अनुकूल और प्रतिकूल चाल दोनों पर आधारित प्रश्न। अभी आपका छह क्वेश्चन है, दो दो चार दो छह। चलो अब अनुकूल की बात भी करेगा और प्रतिकूल की भी बात करेगा। एक नाव नदी में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने और पुनः वापस आने में चार घंटे का समय लेती है। यदि नदी का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा, बी का वैल्यू दो तथा स्थिर जल में नाव की चाल ए का वैल्यू चार, तो दोनों स्थानों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। X का वैल्यू क्या आ जाएगा? छह, y का वैल्यू क्या आ जाएगा? चार में से दो घटा देंगे दो। अब देखो क्या कर रहा है, जाने और वापस आने में चार घंटे का समय लेती है। भाई आपने वो चैप्टर पढ़ा था, कौन सा सर? औसत।
औसत वाला आप पढ़ना, मैं बताया हूं, एक स्थान से जा रहे हो और उसी स्थान से वापस आ रहे हो, एक स्थान से जा रहे हो उसी स्थान पर वापस आ रहे हो। यहाँ पे एक स्पीड है छह, एक स्पीड है दो, स्पीड दोनों अलग हैं और जिस दूरी को जा रहे हो उसी दूरी को आ रहे हो, देख लेना मैंने बताया हुआ है। तब आप औसत चाल का फार्मूला लगाएंगे, दो गुणे पहला स्पीड गुणे दूसरा स्पीड। लेकिन फिर मैंने बताया था कि अगर सेम आपसे यह पूछे कि दोनों स्थानों के बीच की दूरी क्या है, ठीक है, तब आप क्या करिएगा, तब आप क्या करिएगा, यहाँ पे इस दो को मत लिखिएगा। क्यों? क्योंकि आप सेम दूरी जा रहे हो, सेम दूरी वापस आ जा रहे हो। आ जाओ अनिस, बैठ जाओ। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे दोनों का टोटल कर लेंगे और गुणा किसका करेंगे, चार का। चार से कट करेंगे दो बार, दो से कट करेंगे दो, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, छह किलोमीटर। चलिए, कह रहा है नदी का जल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, बी का वैल्यू क्या आ गया, तीन आ गया यहाँ पे, तथा एक नाविक स्थिर जल में सात किलोमीटर प्रति घंटा की चाल, ए बराबर क्या आ गया, सात। कह रहा है नदी के साथ बीस किलोमीटर जाने और पुनः वापस आने में, तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा, दस, y का वैल्यू सात में से तीन घटा देंगे चार, y आपका अप STREAM में है, x आपका डाउन STREAM में है, यानी ये अनुप्रवाह, ये ऊर्ध्व प्रवाह, अनुकूल प्रतिकूल। अब क्या करोगे, देखो कुल दूरी कितनी है, बीस किलोमीटर, तो बीस बटे दस प्लस बीस बटे चार, ये हमारा पहला स्पीड है, दूसरा स्पीड। बीस में दस का भाग देंगे दो, बीस में चार का भाग देंगे पांच, हमारा कितना घंटा लग जाएगा मेरे दोस्त, सात घंटा। आदित्य जल प्रवाह के साथ पचहत्तर किलोमीटर तक अपनी नाव तीन घंटे में ले जाकर पुनः पांच घंटे में वापस आता है। शांत जल में नाव की चाल तथा नदी की चाल ज्ञात कीजिए। तो देखिए, आदित्य जल प्रवाह के साथ पचहत्तर किलोमीटर तक अपनी नाव तीन घंटा में ले जाकर, तीन घंटा में ले जाता हूं, यानी अनुप्रवाह में स्पीड कितना हो जाएगा, पचहत्तर में तीन का भाग देंगे पच्चीस। पांच घंटे में वापस आता है, यानी ऊर्ध्व प्रवाह अप STREAM में पचहत्तर में पा-, पांच का भाग देंगे, यहाँ आ जाएगा पंद्रह। अब हमसे क्या कह रहा है, शांत जल में नाव की चाल तथा नदी की चाल। तो अब देखो नाव की चाल निकालनी हो तो मैंने क्या बताया था, इन दोनों को जोड़ के दो का भाग देना, पच्चीस और पंद्रह को जोड़ेंगे चालीस।
और दो का भाग देंगे, क्या आ जाएगा बीस, ये नाव की चाल। वहीं आपको निकालना हो नदी की चाल तो 25 में से 15 घटाएंगे, दो का भाग देंगे, दस बटे दो, यानी बी का वैल्यू क्या आ जाएगा पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। अब इसको मिटा देता हूं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बहुत धमाकेदार है। इस क्वेश्चन में बच्चे फंसते हैं। क्या इस क्वेश्चन में बच्चे फंसते हैं? तो थोड़ा इसको मैं ऊपर करता हूं ताकि मुझे भी जगह मिल जाए, नहीं तो मैं भी फंस जाऊं। एक नाविक धारा के विपरीत 40 किलोमीटर तथा अनुकूल 55 किलोमीटर कुल 13 घंटे में जाता है, जबकि धारा के विपरीत 30 किलोमीटर तथा अनुकूल 44 किलोमीटर 10 घंटे में जाता है। स्थिर जल में नाव की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। हम क्या मान लेते हैं, अनुकूल में उसका स्पीड, अनुकूल में स्पीड क्या होता था, अनुकूल में x होता था। तो देखो धारा के विपरीत 40 किलोमीटर यानी 40 बटे वाई प्लस 55 किलोमीटर अनुकूल में जा रहा है। अनुकूल में स्पीड क्या होता था, x। कितना घंटा लगा, तेरह घंटा लगा। यही तो कह रहा है समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। ये आपका क्या है, प्रतिकूल, प्रतिकूल में स्पीड y ही तो होता है, अनुकूल में x होता है। जबकि धारा के विपरीत 30 किलोमीटर तथा धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर 10 घंटे में, यहाँ पे y यहाँ पे x। अब इन्हीं दोनों समीकरण को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारा, एक्स वाई का क्या हो जाएगा, नीचे एक्स वाई, एक्स का गुणा यहाँ कर दो, चालीस एक्स प्लस पचास वाई, सॉरी पचपन वाई, पचपन वाई बराबर ए एक्स वाई का यहाँ गुणा हो जाएगा तेरह एक्स वाई हो जाएंगे। यहाँ हटा दो, अब यहाँ हटा सकते हो, ठीक है। अब देखो इसी तरह से तीस एक्स प्लस चौवालीस वाई, तीस एक्स प्लस चौवालीस वाई बराबर दस एक्स वाई। अब हम इन समीकरण को किसी एक को बराबर करने का प्रयास करेंगे, किसी एक को बराबर करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए देखते हैं किसको करते हैं। यहाँ पे गुणा तीन का करते हैं, यहाँ पे गुणा चार का, तो यहाँ तीन का गुणा करेंगे, एक सौ बीस एक्स प्लस एक सौ पैंसठ वाई बराबर तेरह तिया उनतालीस एक्स वाई। यहाँ चार का गुणा एक सौ बीस एक्स प्लस चौवालीस चौके एक सौ छिहत्तर वाई बराबर दस तिया चालीस एक्स वाई। अब देखो अब इससे घटाते हैं, माइनस यहाँ आ जाएगा, 120 एक्स से 120 एक्स खत्म हो जाएगा, यहाँ पे क्या बच जाएगा, एक सौ पैंसठ वाई में से एक सौ छिहत्तर वाई घटाया जाएगा, हमारा माइनस ग्यारह वाई यहाँ पे बराबर माइनस एक्स वाई बच जाएगा। तो वाई से वाई खत्म, माइनस से माइनस खत्म, एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा ग्यारह, एक्स का वैल्यू मेरे दोस्त क्या आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। अब x का वैल्यू हम किसी भी समीकरण में रख सकते हैं, समीकरण एक में या समीकरण दो में। X क्या है हमारा, अनुप्रवाह में स्पीड। अब x का वैल्यू मान लो यहाँ पे आप रखते हो तो क्या आ जाएगा, x का वैल्यू क्या आया ग्यारह। चलो यहाँ रखते हैं चालीस बटे वाई, पचपन में ग्यारह का भाग देंगे पांच आएगा, पांच को हम बराबर के उधर ले जाएंगे, तेरह माइनस पांच को क्या लिख सकते हो, आठ लिख सकते हो। आठ से कट करोगे इसको पांच बार, y का वैल्यू क्या आ जाएगा पांच, x का वैल्यू क्या आया ग्यारह, y का वैल्यू आया पांच, यानी अनुप्रवाह में स्पीड डाउन स्ट्रीम क्या आया ग्यारह, अप स्ट्रीम क्या आया पांच आया। अब हमसे क्या पूछ रहा है, स्थिर जल में नाव की चाल, तो ग्यारह और पांच जोड़िए। हम क्या करते थे, ए का वैल्यू निकालना होता था, ए आपका x है, ए आपका y है, x और y जोड़ के दो का भाग देते थे, ग्यारह पाँच सोलह बटे दो क्या आ जाएगा मेरे दोस्त, आठ आ जाएगा। ग्यारह में से पांच जाएगा छह, छह में दो का भाग देंगे क्या आ जाएगा तीन। ये धारा की चाल, और इसको ऐसे ही करते हैं, ये नहीं सोचना इसका भी शॉर्टकट है क्या, होगा तो अलग बात है, बाकी हम ऐसे ही करते हैं। एक तैराक नदी की धारा के अनुकूल एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में जितना समय लेता है, दूसरे उसका दोगुना समय वापस आने में लगता है। यदि धारा की गति दो किलोमीटर प्रति घंटा हो तो स्थिर जल में तैराक की चाल क्या होगी? तो दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है आपका चाल गुणे समय। क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। तो यहाँ पे आपका मान लीजिए समय एक है तो कितना कह रहा है, धारा की गति दो है तो स्थिर जल में तैराक की चाल ए मान लीजिए, यहाँ पे क्या लिख देंगे ए प्लस टू, इधर में क्या होगा ए माइनस टू, और यहाँ पे अगर एक घंटा लग रहा है तो यहाँ दो घंटा लगेगा, तो ए प्लस टू बराबर क्या हो जाएगा दो ए माइनस चार हो जाएगा।
दो ए माइनस ए माइनस चार को इधर लाएंगे, दो, दो प्लस चार, दो ए में से ए घटाएंगे, ए बराबर क्या आ जाएगा हमारा छह आ जाएगा। समझ में नहीं आया हो तो मैं फिर से बताता हूं। देखो क्या किया हमने, हमने यहाँ पे ले लिया ना स्थिर जल में तैराक की चाल, तो यह क्या हो गया, अनुकूल में हो गया। अनुकूल में, अनुकूल में समय कह रहा है, मान लीजिए जितना लगता है उसका प्रतिकूल में दोगुना लगता है। देखो जितना समय लेता है उसका दोगुना समय वापस आने में लगता है। तो हमने यहाँ पे दूरी लिखा है, दूरी बराबर दूरी, जितना दूरी यहाँ तय किया उतना दूरी यहाँ पे तय किया, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल और गुणे समय। दूरी बराबर क्या होता है, चाल और गुणे समय, चाल और गुणे समय। यहाँ पे समय एक घंटा लग रहा है, यहाँ पे दो घंटा लग रहा है। कैसे लग रहा है, क्वेश्चन में बोल रहा है दो गुना लग रहा है जब विपरीत में जाते हो। ए प्लस टू यहाँ पे गुणा किया टू ए माइनस फोर, यहाँ पे सॉल्व किया तो ए बराबर क्या आ गया, छह आ गया। यही हमारा आंसर हो जाएगा। देखो अब अगला, एक नाविक जल प्रवाह के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में जितना समय लेता है उसके तिगुने समय में प्रवाह के विरुद्ध दूसरे स्थान से पहले स्थान तक वापस आने में लेता है। शांत जल में वह 10 किलोमीटर प्रति घंटा नाव चलाए तो जल प्रवाह की गति, जल प्रवाह की गति हम मान लेते हैं बी, तो अनुकूल में क्या हो जाएगा, 10 प्लस बी हो जाएगा मेरे भाई, प्रतिकूल में क्या हो जाएगा, 10 माइनस बी। अब हम क्या करेंगे, दूरी बराबर चाल गुणे समय, चाल दोनों का ये है, यहाँ पे अगर एक घंटा लगता है तो यहाँ पे तीन गुना लगता है, यानी तीन घंटा लगता है। 10 प्लस बी बराबर तीस माइनस तीन बी, तीन बी को इधर लाएंगे चार बी हो जाएगा, दस तीस में से माइनस हो जाएगा, चार बी बराबर बीस आ जाएगा, बी बराबर हमारा क्या आ जाएगा, पांच आ जाएगा आंसर। तो भैया इतने टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में, उत्तर प्रदेश पुलिस की बात कर रहे हैं हम, बाकी आडंबर की बात नहीं कर रहे हैं, कहाँ पे क्या, ठीक है। इसको इतना पढ़ लो, प्रीवियस ईयर कर लो, अगर एक भी क्वेश्चन छूट जाए नाव नदी का अगर पूछा गया है तब आप कहना। तो यहाँ पे अनिस का खिलौना हम आप लोगों की उपस्थिति में सुपुर्द करते हैं, लो अपना अनिस, ठीक है, नहीं तो फिर एक क्लेम कर देगा कि हम खिलौना दिए कि नहीं दिए। तो आप लोगों की उपस्थिति में अनिस का खिलौना हमने क्लास टाइम के लिए बस लिया था और सुपुर्द किया, ठीक है। हमारे ऊपर अब इनका खिलौने का दावा नहीं बनेगा, ठीक है। तो जय हिंद जय भारत दोस्तों, हमेशा आप खुश रहिए, मस्त से पढ़ते रहिए और लाइफ को भी थोड़ा एंजॉय करिए, ठीक है। किसी का दिल ना दुखाइए, अपना मस्त खुशी से रहिए, ठीक है। जय हिंद।